हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे जरा साइन विज्ञान के बारे में क्यमिश्टरी के बारे में तो हम लोग एक चैप्टर खतम कर चुके हैं कौन सा पदार्थों की प्रकिती एवं संगठन चलिए दूसरा चैप्टर है हमारा फरमाणू सरचना बता दें आप लोगों को जनरल साइंस के नाम से जो प्लेलिष्ट में सूची बनी हुए है उसी में पड़े हुए है तो चलिए सुनू करते हैं फरमाणू सिद्धान्त की कोच किस ने की तो याद रखना जॉन डाल्टन है फरमाणू के नाविक काकार क्या है तो याद रखना दस की पावर माइनस 15 मीटर ठीर कॉन एक आस्थाई कड़ है तो याद रखना दस की न्यूट्रोन किसी तत्थ के परमाणू किर्माणको सबसे सही कॉन निर्धारित कलता है तो याद रखना फ्रोटॉन की संख्या परवाणू में नाविक में कौन से कड़ होते हैं फ्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन परवाणू में उपस्तित आविश रहित कड़ कौन सा है न्यूट्रॉन परवाणू में कौन से मूल कड़ समान संख्या में इस्तित होते हैं एलेक्टॉन तथा प्रोटॉन निउकलियो निउकलियो और किसका सामने नाम है प्रोटॉन एवं नूट्रॉन का एक एलेक्टॉन पर कितना आविस होता है माइनस एक दसमलोव 6 इंटू 10 की पावर माइनस 19 सी प्रोजिश्टॉन क्या है तो याद रखना धनाविसित एलेक्टॉन परमाडू बिद्धुत क्या है तो याद रखना उदासीन एलेक्टॉन की कोच किसने की तो याद रखना थॉम्सन प्रोटॉन की कोच किसने की तो याद रखना गोल्ड इश्टीन जैम्स चैडविक ने किसकी कोच की थी निव्ट्रॉन की भारती मूल के कौन से विग्यानिक किसी मूल करकी कोच से जुड़े हैं सत्येंद नात बॉस पॉजिश्टॉन के कोच करता कौन है एंडर्सन परमाडवी नाविक किसने कोच था रदर्फोड ने इही रदर्फोड सत 1871 से 1937 रदर्फोड का जनम 30 अगस्त 1871 को इस्विंग गोव में हुआ उनको नाविकिये भोत दीकी का जनक माना जाता है रेडियो धार मेता पर अपने युगदान और सौने की पन्नी के द्वार परमाडवी के नाविक की खोज के लिए बहुत पिसिद्ध हुए भोगों 1908 में नोबल फ्रोसकार भी मिला है ने आगे बात करते हैं किस परमाडव की नाविक में नीटरन नहीं होता है तो याद रखना हाइडरोजन इलेक्टॉन की तरंग प्रकिती की खोज सरपितम किसने की डीव रोगली ने तत्त के सबसे छोटे भाग को क्या कहते हैं परमाडू डॉल्टन के परमाडू सिद्धान्त के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कर सुतन्त रूप से रह सकता है परमाडू किसी परमाडू का रसायनिक वेवार किस पर निर्भा करता है नुकिलियस के गिरिद घूम रहे इलक्टोनों की संख्या पर नाविक की द्रमान संख्या किसके बराबर होती है नाविक में उपस्ते नुकिलियानों की संख्या के किसी परमाडू के परमाडू द्रमानों द्रमान संख्या के अंतर को क्या कहते हैं द्रमान चती परीक्रमर कर रहे किसी लेक्टाउन की कुल उर्जा कैसी होती है सदा धनात्मक होती है किन क्रणों के पिकीडन से नाविक क्याकार का आकलेन किया जात सकता है तो याद रखना अलफा करन ठीक आँगे बात करते हैं सवड़ पत गोल्ड फाइल सिक्किस के पिकीडन का अध्यन करके रदर फोड ने नाविक की कोच की अलफा नाविक की खोच के लिए रदर फोड ने जब धातू के पतले पत पर अलफा कड़ों की बोचारी की तो अधिकांस अलफा कड़ धातू की पन्नी को बिना बिच्छे पढ़ के पार करके सीधे निकल गए चलिए आंगे देखते हैं रदर फोड का अलफा करण पयोग रदर फोड ने इस पयोग में अलफा करणों की एक समाननांतर पुंज को सोने की पतली पत्ती से टकराने पर यह देखा कि अधिकांस अलफा कड सोने की पत्ती में से सीधी रेखा पर पार कर जाते हैं इसे यह सिद्ध होता है कि पर्माणू के भीतर पर्याप्त रिक्त इस्थान होता है अधिक पिच्छे फित अलफा कणू सिद्ध होता है कि पर्माणू का मद्ध भाग अत्ती उच्छे द्रमान वाला होता है जिसे नाविक या कैंद कहते हैं पर्माणू का समस्त द्रमान उस ठीक आलपा करें नाविक के धनावेसित होनी की खोज किसना की रदर फोडन है परमाणु भार का अंतराष्टी इमाना क्या है सी ट्वल फॉजिस्टॉन किसका पिती करन है एलेक्टॉन का नियुकिलियस की देमान संख्या उसके परमाणू किरमांग से क्या संबन दे सदा उस परमाणू सरचना संबन दी कुछ महत्तकून खोजों को देख लेते हैं एक खोजे हैं यह विज्ञानिकों की नाव है जिन्होंने खोज वह यह सन है बरस इलेक्टॉन जिजे थॉम्सन इन्होंने कव अठारे सो संतानु है ठीक याद रखना है इलेक्टॉन की खोज जिज थॉम्सन ने 1857 में परमाणू सरचना बोर एवं रदरफोड ने 1913 में प्रोटॉन की रदरफोड ने 1929 में निउट्रोन की चेडविक ने 1932 में परमाणू संख्या मोसली 1913 परमाणू सिद्धान डालतन अठारे सो तीन में ठीक आगे बात करते हैं कुछ मूल कड़ों की संकेत आबेस तथा भार तो इलेक्टॉन तो इसका या वीटा माईनस ठीक है संकेत भार एक है इसपन है एक बटे दो ठीक है प्रोटन वी है इसका संकेत आबेस पिलस इसका भार है 1836 इसका इस्फिन है एक बटे दो फिती प्रोटेंड जे अलब बीटा है बीटा प्रोजिस्टोन E पिलस बीटा फिलस टीर इसका पिलार आविस है भार इसका एक है और इसका इस्फिन एक बटे दो है फिर नीव्ट्रोन तो गामा इसका जीरो है यह देख लेना एक परमाणू में दो इलेक्टोनों विच्चारों क्वांटम संख्या है आपस में समान नहीं हो सकती है यह नियम किस विज्ञानिक से संबंदे थे तो याद रखना पावली रसाइन तत्य के अणू के संदर्ब में चुम्मी की है क्वांटम संख्या का समान्द किस से है चक्रन से वह है क्वांटम संख्या जो किसी कख्चा के कख्चा में अंतरिक्च आप अभी विन्यास की दिशा में विन्यदिष्ट करती है कौन सी है चुम्मी की है क्वांटम संख्या किसी तत के रसानिक गुड़ को कौन तय करता है इलेक्टोन की संख्या किसी परमाडू पी वाहतम कक्षा में कितने इलेक्टोन रह सकते हैं आठ एक परमाडू में 9 इलेक्टोन, 9 प्रोटोन, 10 न्यूट्रोन है इसकी द्रमान संख्या कितनी है? मास नंबर 19 18 आर ये 226 के नाविक में न्यूट्रोन और पोर्टोन की संख्या 138,188 है जिस तस्त के परवाड़ों में दो पोर्टोन, दो न्यूट्रोन तथा दो एलक्टोन हो उस तत्त का द्रमान संख्या क्या होगी? चार टिप 19 फो टिप इस हमें इलक्टोनों की संख्या कितनी है? तो याद रखना, 19 टिप यदि परवाड़ों की तीसरी कक्चा सबसे बाहरी कक्चा हो तो इसमें इलक्टोन की अधिक्तम संख्या कितनी हो सकती है? अठारे किसी नाविग का परमाणु किरमांग Z है इसकी द्रमान संख्या M है तो नाविग में न्यूट्रोनों की संख्या क्या होगी? M-Z ठीक? परमाणू संख्या सत्र है यवं द्रमान संख्या 35 की एक किलोरीन परमाणू कि नाभेग में कितने न्यूट्राण होगी? अठार है 1S2, 2S2 2P6 किसका अलेक्टोनिक विन्यास है? NE और NF+. परमाणु किरमाग 20 बाले परमाणु का अलेक्टोनिक विन्यास क्या होगा? 2882 28882 किसी धातु तत्य का अलेक्टोनिक संरूपर बनाईए तो 2882 13 AL 27 का अलेक्टोनिक सरजना क्या होगी? 283 फ्रकिती में पाई जाने वाली अक्रिय गैसों की संख्या कितनी है? 6 8 अलेक्टोनों के समभू को क्या कहते हैं? 8 तक किसी परमाणूं की वहत्म कक्षा में वपस्तित अलेक्टोन, रशाने कभी की या में भाग नहीं ले सकते हैं 8 अक्रिय गैस ठीक है? विद्धुतावष एक्ष्थ परमाणूं या परमाणूं के समभू को क्या कहते हैं? आयान तत्यों के परमाडू के फरस्पर सहयोजन करने की चमता को क्या कहते हैं सहयोजिकता वह है विलायक जिसका फ्राविद्धत इस्थरांक उच्छोता क्या कहलाते हैं धुर्वी है विलायक दो तत्यों के वीच एलेक्टोनों के सांजे से बना बंद क्या कहलाता है सहसयोजी बंद एक ही परमाडू द्वारफ फिदत एलेक्टोन योग के सांजे से बने बंद को क्या कहते है और सहसयोजक बंद रचायनिक बंद बनने के पस्चाथ दोनों नाविकों की बीच की दूरी क्या है कहला दिया बंधन लंबाई बॉंड लेंथ ठीक अब बात करते हैं आंगे यह हैं हमारी निस्क्रिये या उत्करिष्ट गयसों की परमाणूं की इलेक्टोनिक संख्या तो यह निस्क्रिये उत्करिष्ट गयसे हो गई यह चिन है यह परमाणू किरमाग है यह बेवस्ता है वाहत्म कक्चा में वबस्तित इलेक्टोन है तो हीलियम इसका चिन है एची परमाणू किर्मांग है दो, इलेक्टोनिक विवस्ता है दो, बाहत्तम कक्छा में उपस्तित इलेक्टोन है दो, निवान इसका चिन्न है संकित एनी दस परमाणू किर्मांग है इसका, इसका इलेक्टोनिक विवस्ता है दो, आठ, बाहत्तम कक्छा में उपस्तित इलेक्टो क्वोनों की संक्या है आठ और गन आरगन की ये एर संकीत अठार है पर मानुक्रमांग का इसका 288 एलेक्टोनिक्स ब्यवस्ता है इसकी बाहत्तम कक्चा में उपस्कित इलेक्टोन है 8 कि इसका संक्रमांग से परमानु किरमांग दो आठ अठारे आठ इसके इलेक्टोनिक बिवस्ता है और इसकी बाहत्तम कच्छा में उपस्तित इलेक्टोन है आठ इसी प्रिकार जीयोन एकसी इसका संकेत है चंगवन है इसके परमानु किरमांग दो आठ अठारे अठारे आठ इसकी इलेक्टोनिक विविश्तता है और 8 के बाहत्तम कच्च में अपस्तितDie अलएक्टोने है रेड़ो होन की बात करें आरेन है इसके अलएक्टोने मेंचेह यह 2, 8, 1 sodium पर्माणू में core electronوں की संख्या कितनी है? 10 किसी पर्माणू का electronic बिन्यास 2, 8, 2 है इसमें सयोजी electronوں की संख्या क्या है? 2 एक तत्थ के पर्माणू में 19 proton 20 neutron है इसकी द्रमाण संख्या क्या होगी? 49 तत्थ एकी पर्माणू संख्या 13 है इसमें सयोजी electronوں की संख्या क्या है? एक इस थाई नाविक में neutronों और protonों की संख्या कितनी होगी? neutronों की और protonों की संख्या लगभग समान संख्या होगी यदी कक्छा की संख्या को n में ब्यक्त किया जाए तो किसी कक्छा में अधिकतम एलेक्टोनों की संख्या क्या होगी 2N स्क्वार एलेक्टोनों एलेक्टोन तब तक युगमित नहीं होते हैं जब तक उसके लिए परियाप्त रिक्त कक्छक समाप्त ना हो जाए ये सिद्धान्त क्या कहलाता है हुंड का नियम एलेक्टोन जैसे छोटे कड़ों की स्थित्यत तथा बेक का युगमित निर्धारन नहीं किया जा सकता है ये कतन किसका है हाईजैन वर्क का एलेक्टोन के आविष्क की खोश किसने की मिली कनन ठीक है करड़ वह करड़ जो NICKLEON को बांदे रखने का कार करता है मैसोन कहलाता है किसी तत की रहसानिक प्रकिती किस पर निर्वर कहती है स्रयोजी एलेक्टॉन पर न्यूट्रोनों के कुछ करता कौन है पावली मैसोन के कुछ करता कौन है यूकावा जब कोई electron उच्छ कक्षा में निम्न कक्षा में आता है उच्छ कक्षा से निम्न कक्षा तो उर्जा का उत्ररजन होता है एक दहा आयनित कारवन परमाणू की नाविक में क्या होता है 6 proton, 6 neutron कौन सा एक परमाणू भाग नहीं है photon परमाणू की फिर्भावी तिज्या कितनी होती है 10 की पावर माइनस 10 20 neutron, 18 electron बाला कड़ कौन सा है 10 की 18, AR, 38 किसी तत्र का परमाणू संख्या 35 है उसकी electron संख्या 18 उसमें proton की संख्या कितनी होगी 18 रिड आविसे परमाणू में proton की संख्या, electron की संख्या की तुल्ला में कितनी होती है परमाणू में electron की संख्या से कम तत्याँ की प्रकृति को किसके द्वारा ग्यात किया जा सकता है electronic विन्यासी करण के द्वारा ठीक अभ यहीं देख लिते हैं बिविन कक्चाओं में electron की बितरन परमाणों की पिभेंड कक्चाओं में अलेक्टोनों की बितरन के लिए वर और बरी ने कुछ नियम पिस्तुत की पहला है इन नियमों की अनुसार किसी कक्चा में उपस दित अधिक्तम अलेक्टोनों की संख्या को सूत 2N² से दर्शाते हैं एन कक्चा की संख्या या उर्जा इस तरह है इसलिए एलेक्टोन की अधिक्तम संख्या पहले कक्च या के कोस में होती है 2N² 1 की पावर 2 बराबर 2 दूसरे कक्चा में M कोस दूसरे कक्च या M कोस में होती है 2 into 2 की पावर 2 तो यह होती है 8 तीसरे कक्ष में M कोस में होती है तो इसमें 18 चोतरे कक्ष यह N कोस में होती है 32 सबसे बाहरी कोस में इलक्टॉन की अधिक्तम संख्या 8 हो सकती है किसी परमाणू के दिये गए कोस में ये लक्टॉन तब तक स्थाइन लेते हैं जब तक कि उससे पहले वाले भीत्री कक्छ पूर्ण से भर नहीं जाते हैं इससे इस्पष्ट होता है कक्छाएं किरमानुसार भरती हैं पहले 18 तत्थ फर्माडू सरजना की विवस्था के को नीचे चित्में दिखाये गया है ठीए बात कर लेते हैं द्रवों का बर्गी करन ये द्रव है फुद की बर्गी करन ठोस द्रव और गयस रसाइनिक बर्गी करन तो इसमें पदार्द समांग पदार्द बिसमांग पदार्द समांग पदार्द में सुद्ध पदार्द इनका संगठन निश्चित तथा इस्तिर होता है फ्रे बिलियन इनका संगठन परिवेतन सील होता है सोद्धपदार्थ में तत्थ और योगिक, तत्थ में धात्विक और अधात्विक और योगिक में कार्वनिक अकार्वनिक किसके निरधारान में किसी तत्थ की पर्माणू संख्या सहायकता नहीं करती है नाविक में विद्मान न्यूट्रोनों की संख्या में ठीक है जब दो एलेक्ट्रोन एक ही कक्ष में होते हैं तो उन में क्यासा चक्रण पाये जाता है विपरी चक्रण किसी तत्य के परमाणू की दूसरी कक्षा में अधिक्तम संख्या कितनी हो सकती है आठ कारवन का परमाणू किरमांग 6 तत्य परमाणू 12 इसके नाविक में कितने प्रोट्रोन होगी 6 परमाणू संख्या जैड द्रमबन संख्या जैड एक परमाणू में इलेक्ट्रोनों की संख्या कितनी होगी जैड तत बाउन्वे यूरेणियम 235 में प्रोटोनों की संख्या कितनी है बाउन्वे निश्चित रूफ निश्चित उर्जा वाले इलेक्टोन जिन कक्छाओं में परिभिरमर करते हैं वह क्या कहलाती है उर्जा इस्तर क्या प्रोटोन को विभाजित किया जा सकता है नहीं किसी भी परमाडू की बाहत्तम कक्छा में उपस्तित इलेक्टोन क्या कहलाते हैं सैयोजी इलेक्टोन किसी भी परमाडू की वीत्री कक्छा में उपस्तित इलेक्टोन क्या कहलाते हैं कोर इलेक्टोन इलेक्टॉन की स्थिती तथा उसके उर्जा की जानकारी किसके द्वारां फ्यापत होती है क्वांटम संख्या नाविक के चारों और का वजचे थे जिसमें इलेक्टॉन की पाई जाने की फुराथ में पिरायकता सबसे अधिक होती है क्या कहलाते हैं और वीटल आँगे बात करते हैं उर्जा की तट्रस्त अवस्था में लेक्टॉन अल्व तम उर्जा बाले उपकोस में प्रविश कहते हैं यह नियम क्या कहलाता है और वाउ का नियम किस सिद्धान्द की अनुसार एक अक्ष में अधिक्टॉन रह सकते हैं लेकिन उसमें उनकी चक्रन देता है एक दूसरे की विप्रित होनी चाहिए पावली अपवर्जन की नियम आँगे देखते हैं किस एक नियम के अनुसार किसी भी उपकोस में एलेक्टॉन एलेक्टॉन का इगवन केपल उस समय पैरम होता है पिते कप्च में पहले एक एलेक्टॉन आ जाता है किसकी योजना के अनुसार किसी परमाडू की विविन कक्छाओं में चक्कर लगाने वाले एलेक्टॉनों की संख्या टू एने स्कॉार होती है जहां एन बोरबरी योजना संख्या है बोरबरी योजना अब बात कर लेते हैं नेल्स बोर की बारे में नेल्स बोर का जनम 7 अक्टूबर 1885 में कोपन हैगन में हुगा 1916 में कोपन हैगन में जिस बिद्याले में उनको बहुत एक सास्त का प्रोफेसर निवत किया गया दा थियोरी ओप स्पेक्टरा एंड ऐटोमिक कंस्टिश्टीश्टिश्ट इटोमिक थियोरी और दा डिस्क्रेप्शन ओप नीचर ठीक है परवाडू के विभिन उजास्तर देख लेते हैं परवाडू में उपस्तित कक्छां को उजास्तर कहते हैं नीच्ची चित में किसी फर्माडू के उचाई स्तर को पिदर सी किया गया है कक्च N बरावर फिर एक्च M कक्च L, कक्च K यह नाविक है यह नाविक देख पीउक कलाव तक अधिक्चा में अधिक्टम कितने एलेक्टों रह सकते है 6 डियू कक्षा में अधिकतम कितना एलेक्ट हो रहा है सकती है दस नाविक के सबसे निकट वाले सेल को किस कख अक्षर द्वारा व्यक्त किया जाता है कि नाविक के किस सेल को उर्जा सबसे कम होती है नाविक के सबसे निकट वाले सेल की नाविक के किस सेल की उर्जा सबसे दे होती है परमाडू के वाहत्तम सेलगी ठीक है कि अधिक्तम एलेक्टोनों की संख्या कितनी होती है अधिक्तम 14 एस उपकच्छा का आकार कैसा होता है वित्ती है बात करते हैं वित्ती प्रमो क्वांटम संख्याओं के बारे में प्रमो क्वांटम संख्या एन एलेक्ट्रोन का उर्जा इस्तर एदिगंसी क्वांटम संख्या L एलेक्टोन का उपकोस चुमिकी क्वांटम संख्या M संपिती के इसका है एलेक्टोन का कक्षा क्षा क्वांटम संक्या एस एलेक्टोन का चक्रन P.U. कक्षा की आक्रिती कैसी होती है डमरू की आक्ति D.U. कक्षा की आक्ति कैसी होती है दूई डमरू की आकार की कक्षाओं में एलेक्टोनों को बितरन तो क्या कहते हैं एलेक्टोनिक विन्यास रसायन विज्ञान से सम्मंदित कुछ खोजें देख लेते हैं ये विज्ञानिक हैं और एक खोजें बोर परमाडू मॉडल आवज साइडी का विस्तित स्वरू वर्जीलियस उत्पेरक बैक्रेल रेडियो धर्मिता चेडविक नूट्रोन डीव रागली एलेक्टोन की तरंग प्रक्ति फ्राडे विद्धुद अगवटन का सिद्धान मैडम क्यूरी एंड जूली ओट किंतम रेडियो धर्मिता लीवी रेडियो धर्मिति थी लारेंस साइकलो टॉन मैंडलीव आवटसाणी मिलीकन एलेक्टोनिक आविस मौडले आधोनिक आवटसाणी ओस वाल्ड कमजोर विद्धुत अवगटनों की नियम प्लैंक फिकासकत तरंगिय सिद्धान रदरफोर्ड न्यूट्रोन की कोई रॉन्टजन एक्स क्रेणों की कोई रेले रामसे आवर्गन की कोई रामसे टेवर्स नियोन कैप्टोन जीनोन की कोई सोरेंसन पी एच सोल्जे हार्डी विद्धुत अवटन के से समाव थॉम्सन एलेक्टोन की कोई टेंडन टेंडल ठोस कड़ों से प्रिकास का पिकी एडन ठीक आगे बात करते हैं केल्सियम का इलेक्टोनिक बिन्यास क्या होगा तो याद रखना केल्सियम का इलेक्टोनिक बिन्यास होगा 1H2 2 S की पावर 2 2 P की पावर 6 फिर होगा 3H2 3P 6 फिर 4H2 आगे बात करते हैं सयोजी एलेक्टोनों की उर्जा परवाणूं में उपस्तित अन एलेक्टोनों की अपिक्चा कम होगी या अधिक तो याद रखना अधिक किसी तत के परवाणूं के सयोजी एलेक्टोनों द्वारा इलेक्टोन द्वारा उस तत्त के बारे में क्या पता चलता है तत्त की सयोजकता विविन तत्तें में सयोजी इलेक्टोनी की संख्या दी समान हो तो उन तत्तों में क्या समानता होगी रसायनी गुड समान होगे उनके किसी तत के सयोजी इलेक्टोनों की संख्या का आवर्सायणी से क्या संबंद है किसी तत में सयोजी इलेक्टोनों की संख्या आवर्सायणी में उस तत की वरक संख्या की बराबर होती है रसानी कभी किया में कौन से इलेक्टोन भाग लेते हैं सयोजी इलेक्टोन कौन सा ऐसा तत्थ है जिसके समिस्थानिक के अलग-अलग होते हैं हाइड्रोजन कौन से कड कड़ों के उत्रजन से रेडियो सक्रिय तत्तियों के संभारिक बनते हैं बीटा कड ठीक तो चलिए यह था हमारो परमाडु सरचना से समद्धे चेप्टर आगे बात करेंगे तीसरा चेप्टर होगा रेडियो धर्मिता ठीक